नमस्कार साथियों, upsc master में आपका स्वागत है। मित्रों, हम लगातार चर्चा कर रहे हैं राष्ट्रीय आंदोलन पर और पिछली वीडियो हमारी लगातार आ रही है गांधी जी की राष्ट्रीय आंदोलन में भूमिका पर। हमने उन्हीं वीडियो में से एक में जाना कि गांधी जी 9 जनवरी 1915 को भारत वापस लौटे। गांधी जी के गुरु गोपाल कृष्ण गोखले उनसे यह आश्वासन ले चुके थे कि वे आगामी एक वर्ष तक मौन व्रत धारण करेंगे, भारत की तत्कालीन परिस्थितियों का विश्लेषण करेंगे, तब जाकर राजनीति में प्रवेश करेंगे। गांधी जी ने यही किया और 1916 में भारतीय राजनीति में प्रवेश किया। इसके बाद गांधी जी ने एक के बाद एक करके तीन सत्याग्रहों का सफल संचालन किया। पहला सत्याग्रह था champaran satyagraha, दूसरा अहमदाबाद मिल आंदोलन और तीसरा kheda satyagraha. इन सत्याग्रहों में हमने देखा कि गांधी जी को एक के बाद एक करके सफलता मिली और देखते ही देखते गांधी जी लोकप्रिय होते चले गए। इसी बीच एनी बेसेंट जैसे राजनीतिक खिलाड़ियों ने गांधी जी को राजनीतिक बच्चा भी कहा। इस वीडियो में हम वही जानेंगे कि जिसे राजनीतिक बच्चे का खिताब दिया गया था, आखिरकार वह भारतीय राजनीति का ध्रुव तारा कैसे हो गया। इस वीडियो में हमारा मुख्य बिंदु यही रहेगा कि गांधी जी किन परिस्थितियों के कारण इतने लोकप्रिय रहे और किस प्रकार उन्होंने अपने आगामी आंदोलन चलाए। ये शुरू करते हैं। मित्रों, गांधी जी के आकर्षण और भारत में हुई उनकी लोकप्रियता के लिए हमें कुछ पहलुओं का अध्ययन करना आवश्यक है। जैसे हमें यह जानना आवश्यक है कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी की भूमिका क्या रही। साथ ही साथ हमें यह भी जानना जरूरी है कि गांधी जी की अद्भुत कार्यशैली क्या थी जो लोगों में इतनी प्रिय हो गई। और साथ ही साथ हमें यह भी चर्चा करनी है कि वो परिस्थितियां क्या थी जिस दौरान गांधी जी स्वदेश लौटे और हिट हो गए। और अंत में हमको चर्चा करनी है कुछ ऐसे कारकों पर जिनको कुछ इतिहासकार कहते हैं अफवाहों की भूमिका। चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका पहुंचे और ऐसा कहा जाता है कि यदि गांधी दक्षिण अफ्रीका नहीं जाते तो गांधी जी नहीं होते। यहाँ इनके साथ ऐसी घटनाएं घटी जिन्होंने इनका व्यक्तित्व ही बदल कर रख दिया। इनके जीवन में जो दक्षिण अफ्रीका में संघर्ष रहे उनको तीन कालखंडों में बांटकर देखा जा सकता है। पहला संघर्ष इन्होंने किया 1907-8 में पंजीकरण एक्ट के विरुद्ध।
दूसरा संघर्ष किया 1908 से 11 में समानता के लिए इन्होंने धरातलीय स्तर पर कार्य किया। और तीसरा जो है 1913-14 में इन्होंने श्रमिकों के लिए वहां संघर्ष किया। मित्रों, गांधी जी इन संघर्षों में सफल हुए थे और इसी के साथ-साथ उनकी ख्याति न केवल भारत में अपितु अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हो चुकी थी। दक्षिण Africa में भारत के विभिन्न स्थानों से भारतीय रह रहे थे। जब वो स्वदेश लौटे तो उन्होंने अपने स्थानों पर गांधी जी का गुणगान किया। मतलब स्थिति ऐसी हो गई कि जब गांधी जी 1915 में भारत लौटे तो ज़्यादातर जो पढ़ा लिखा व्यक्ति था वो गांधी जी से लगभग परिचित सा हो गया था। आप देख भी सकते हैं कि साबरमती आश्रम जब बनाया तो वहाँ 25 लोगों को अस्थायी रूप से रखा गया। उनमें 13 लोग तमिलनाडु के थे, जो अपने आप में एक असामान्य बात थी। यह बात अन्य किसी नेता के विषय में सोची भी नहीं जा सकती थी। इसके अलावा गांधी जी के आकर्षण और उनकी लोकप्रियता के पीछे उनकी अद्भुत कार्यशैली का भी हाथ है। गांधी जी की अद्भुत कार्यशैली को हम कुछ भागों में बांटकर देख सकते हैं, जैसे इनके सामाजिक आदर्श क्या थे, फिर ये जो है लोगों के बीच जाकर कुछ रचनात्मक कार्य करते थे वो क्या थे, और इनकी राजनीतिक शैली जो अब तक के सभी राजनेताओं से भिन्न थी। देखिए, इन्होंने जो है अध्ययन किया था टॉल्स्टॉय, रस्किन, थोरो के साथ साथ हिंदुत्व, इस्लाम, बौद्ध और जैनियत का। इन सभी का अध्ययन करके इन्होंने अपने विचारों को निर्मित किया था। इन विचारों के बाद जो इन्होंने कार्यशैली अपनाई, तब जाकर ही इनकी कार्यशैली इतनी अद्भुत बनी। सामाजिक आदर्श आप इनका देख सकते हैं कि गांधी जो है प्रकृति प्रेमी थी। इन्होंने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज्य में लिखा है कि भारत का शत्रु अंग्रेजी राज नहीं अपितु आधुनिक औद्योगिक सभ्यता है। इनके रचनात्मक कार्यों में भी आप देख लीजिए कि गांधी जी जो है लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कुटीर उद्योगों पर बल दिया करते थे। जहां भी जाते थे वहां समानता की बात किया करते थे, स्वच्छता अभियान चलाते थे, लोगों को पढ़ाई लिखाई के लिए प्रोत्साहित किया करते थे। और इनकी राजनीतिक शैली भी बिल्कुल अद्भुत थी, जो किसी भी पीछे के राजनेता से मेल नहीं खाती थी। जैसे ये जो है थर्ड क्लास में हमेशा सफ़र करते थे, ट्रेन में जाना होता था, जो सबसे लोअर क्लास होती थी डब्बे की, उसमें सफ़र क्या करते थे। एक बार गांधी जी से पूछा एक व्यक्ति ने कि गांधी जी आप थर्ड क्लास के डब्बे में क्यों सफ़र करते हैं? तब गांधी जी का कहना था क्योंकि इससे नीचे की श्रेणी कोई होती ही नहीं है। गांधी जी जो है लोगों के बीच जाकर उनकी परेशानी का अनुभव करते थे, क्योंकि लोग भी इसी प्रकार का नेता चाहते थे। अब तक जितने भी नेता थे ये केवल मंच से बोलते थे, किसी भी मुद्दे को ऊपर से पकड़ते थे और नीचे तक ले जाने की कोशिश करते थे। गांधी जी ने परंपरा को ही पलट कर रख दिया।
गांधी ने जो है समस्या के मूल को पकड़ा, लोगों के बीच पहुंचे और उस दौरान की आवश्यकता भी यही थी, जनता भी यही चाहती थी कि ऐसा नेता होना चाहिए जो उनके सवालों को अपना सवाल समझे। साथ ही साथ ये जहाँ जाते थे कलिष्ठ भाषा का प्रयोग न करके बहुत ही सामान्य भाषा का प्रयोग किया करते थे, स्थानीय भाषा, रीजनल लैंग्वेज का ये प्रयोग किया करते थे। साथ ही साथ जो उनके वस्त्र थे वो भी बहुत साधारण होते थे, आम जनता से मिले जुले होते थे। इसके अलावा जब ये भारत लौटे तो गांधी जी में इतनी विलक्षण प्रतिभा तो थी ही, बस आवश्यकता थी एक माहौल की, और माहौल भारत में तैयार पड़ा था। ये जो दौर था जब गांधी जी लौटे 9 जनवरी 1915 को, तो ये दौर जो है पूरा विश्व प्रथम विश्व युद्ध से जूझ रहा था। प्रथम विश्व युद्ध के कारण भारत के रक्षा व्यय में काफी बढ़ोतरी हो गई थी, लगभग 300% की वृद्धि हो गई थी और सरकार इसकी प्रतिपूर्ति के लिए बढ़ा चढ़ाकर कर वसूल रही थी, जो प्रत्यक्ष करों के रूप में भी था और अप्रत्यक्ष करों के रूप में भी था। इसकी जो परेशानी है ये सीधे आम जनता को ही देखनी पड़ रही थी। दूसरे, घरेलू उपयोग के लिए अनाज पहले से ही कम था। सूखा, अकाल जैसी समस्या से जो है भारत लगातार पीड़ित ही रहता था। वही फौज जो है बाहर लड़ रही थी, तो फौज के लिए अनाज लगातार निर्यात करना पड़ रहा था, जिससे जो अकाल पड़ रहा था उसकी मार और तेज पड़ गई थी और जन असंतोष लगातार बढ़ता जा रहा था। इसी बीच महंगाई आसमान छूने लगी थी और परिवर्तन का जो ये दौर था, इसमें होम रूल लीग आंदोलन भी असफल हो गया था। पहले उदारवादियों को लोग असफल मानते थे, परंतु इनके साथ साथ अब उग्रवादियों से भी लोगों का विश्वास उठ चुका था। मित्रों, ये सारी चीजें रहीं गांधी जी के साथ। गांधी जी की राजनीतिक शैली इतनी अद्भुत थी, जैसे आंदोलन को सक्रिय करना और एकदम से निष्क्रिय कर देना। अर्थात गांधी जी यह विश्वास रखते थे कि आंदोलन चलाया जाना चाहिए, परंतु आंदोलन को सतत चलाकर नहीं रखा जा सकता, ये गांधी जी कहते थे, क्योंकि इनका ये मानना था कि लोगों में ऊर्जा असीम नहीं है, इसलिए ऊर्जा को खत्म होने से पहले ही ये आंदोलन वापस ले लिया करते थे। जैसे असहयोग आंदोलन चलाया, अचानक से वापस ले लिया, सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया, अचानक से वापस ले लिया, और साथ ही साथ जब भारत छोड़ो आंदोलन चलाया तो वो भी एकदम से कुछ समय बाद वापस ले लिया। तो ये इनकी कार्यशैली में ही शामिल था। दूसरे देखिए, नरम दल से लोग परेशान हो गए थे, फिर गरम दल आया, उससे भी जो लोग कुंठित हो गए थे। तो गांधी जी ने जो है इन दोनों के बीच की पद्धति को अपनाया। जैसे नरम दल क्या करते थे, वो लगातार पत्र लिखा करते थे ब्रिटिश सरकार को कि भारतीयों की ये मांगे हैं, आप इन पर एक बार सोच लीजिए। जबकि गरम दल जो है वो दबाव डालने की कोशिश करते थे। अर्थात जहां नरम दलीय समझौते में विश्वास रखते थे, वहीं गरम दलीय दबाव में विश्वास रखते थे।
अब गांधी जी ने जो है इन दोनों के बीच की कड़ी को अपनाया। गांधी जी नरम दलियों की भांति पहले पत्र लिखते थे। जब ब्रिटिश सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती थी तब जाकर वो ब्रिटिश सरकार पर दबाव डालने के लिए आंदोलन चला करते थे। यही कारण है कि गांधी जी को गोखले, जो नरमपंथियों के प्रमुख नेता थे, और तिलक, जो, जो है अतिवादियों के प्रमुख नेता थे, उन दोनों के बीच सेतु भी माना जाता है। इसके अलावा गांधी जी जो है जनता की शक्ति में भी निरंतर विश्वास रखते थे। और ये तो सारी चीज़ें थी ही, परंतु साथ ही साथ एक ऐसा फैक्टर भी कार्य कर रहा था जिससे गांधी जी जो है भारतीय राजनीति के ध्रुव तारा के रूप में उभरे। वो कारक था अफवाहों की भूमिका। ये जो दौर था जिस दौरान गांधी जी भारत वापस लौटे, तीव्र तनाव और दबावों का दौर था। उधर गांधी जी जो है इस दौर में तीन सत्याग्रहों का सफल संचालन कर चुके थे, चंपारण और खेड़ा, अहमदाबाद मिल आंदोलन। तो लोगों को इसका जो है मीडिया ने जो बखान किया, लोगों को लगने लगा कि भाई गांधी जी जो है एक चमत्कारी पुरुष हैं। उस दौरान के जो समाचार पत्र हैं वो ये लिखते हैं कि जो गांव में लोग हैं वो गांधी जी की छवि को अपने मन में एक चमत्कारी पुरुष की तरह बना लिए थे। किसानों में तो अवधारणा थी कि गांधी जी जो है जमींदारी समाप्त कर देंगे, वहीं मजदूर ये समझते थे कि गांधी जी उन्हें जोत दिला देंगे। जब उन्होंने असहयोग आंदोलन छोड़ा और अपील की कि आप जो है आंदोलन में कूद पड़ो, तो यह देखने को मिला कि असम चाय बागानों में जो मजदूर थे वो सामूहिक रूप से बागान छोड़ने लगे थे। जब उनसे पूछा गया कि आप सामूहिक रूप से ये क्यों कर रहे हैं, तब जो है उनका कहना था कि भाई गांधी जी सत्य बोलते हैं, इस वजह से वो और जो भी वो कहें वो हमारा कर्तव्य है, इस वजह से हम सब लोग जो है बागान छोड़कर जा रहे हैं गांधी जी के साथ। गुप्तचर विभाग की एक रिपोर्ट है उस दौरान की, जिसमें लिखा है कि गांधी को गांव में लोग चमत्कारी पुरुष मानते हैं, इनके आदेश का पालन अपना जो है कर्तव्य समझते हैं। तो ये सारी परिस्थितियां रही जिस वजह से गांधी जी जो है राजनीति के ध्रुव तारा के रूप में उभरे। और जब इनका व्यक्तित्व आया तो पूरा राष्ट्रीय आंदोलन इन्हीं की विचारधारा से संचालित हुआ। तो ये दौर है 1919 का, रोलेट एक्ट से, और ये दौर रहा उन्नीस सौ सैंतालीस भारत की स्वतंत्रता तक। तो इसलिए राष्ट्रीय आंदोलन के इस दौर को Gandhiwadi Yug के नाम से जाना जाता है। अपनी इसी अद्भुत कार्यशैली, अपनी अद्भुत विचारधारा के साथ इन्होंने जो है पहला आंदोलन किया 1921 में, भारत छोड़ो सॉरी असहयोग आंदोलन। अब देखिए यहाँ एकदम से वो सारी ऊर्जा को समाप्त नहीं किए, इसके बाद विराम ले लिया 10 साल का। उसके बाद फिर जो है एक आंदोलन किया 1930 में, सविनय अवज्ञा आंदोलन।
और उसके बाद एकदम से आंदोलन शुरू नहीं किया, लोगों में शक्ति का सृजन होने दिया और उसके बाद एक फिर से आंदोलन किया 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन, और स्थिति ऐसी बना दी कि अंग्रेज़ों को लगने लगा कि अब भारत को ज़्यादा समय तक गुलाम बनाकर नहीं रखा जा सकता है, और उसके बाद जस तस अंग्रेज़ों को भारत को आज़ाद करना ही पड़ा। मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। संबंधित विषय पर अपने सुझाव देने के लिए कृपया कमेंट जरूर करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।